Hello friends, welcome to ixambee once again. तो इस वीडियो में बात करेंगे जितने भी इंपॉर्टेंट Agriculture से रिलेटेड स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की, उसमें गवर्नमेंट ने कितना पैसा लगाया है या फिर कितना Allocation किया है। ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है और अक्सर NABARD वगैरह के Exams में पूछ लिया जाता है कि इस बार PMGSY का बजट क्या था या Allocation क्या था, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे agri budget में क्या क्या था, क्या क्या एलोकेट हुआ, कौन कौन सी स्कीम्स आई थी। उसके अलावा डिस्कस करेंगे कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे गवर्नमेंट ने क्या एफर्ट्स किए और जो इकोनॉमिक पैकेज रिलीज किया उसमें Agriculture के किस सेक्टर के लिए कितना पैसा मिला। तो ये वीडियो हम तीन पार्ट में करने वाले हैं। ये पहला पार्ट है, ये सारे पार्ट्स में आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी, तो आप बिल्कुल भी मिस मत करिएगा इन तीन वीडियोस को और पूरा देखिएगा हर वीडियो को। अगर आपको इन वीडियोस की pdf चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारे agribee टेलीग्राम ग्रुप में डेली Agriculture updates मिलते हैं और जो भी वीडियोस हम अपलोड करते हैं agribee पर उसकी pdf भी वहां पे मिल जाएगी आपको। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, जो यूनियन बजट 2020 था उसमें Agriculture के लिए टोटल 2.83 लाख करोड़ रुपीस का Allocation गवर्नमेंट ने किया था और ये 2.83 करोड़ रुपीस पूरे ARD के लिए थे, Agriculture एंड रूरल डेवलपमेंट के लिए थे। इसमें से Agriculture और इरिगेशन की एक्टिविटीज के लिए 1.6 लाख करोड़ रुपीस और रूरल डेवलपमेंट के लिए 1.23 लाख करोड़ रुपीस और रूरल डेवलपमेंट के साथ में पंचायती राज, तो इन चीजों के लिए 1.23 लाख करोड़ रुपीस। तो ओवरऑल ये 2.83 लाख करोड़ रुपीस का बजट था Agriculture का। Then जो मिनिस्ट्री है हमारी, Ministry of agriculture and farmers welfare, इसके दो मेजर डिपार्टमेंट्स हैं। पहला है department of agriculture cooperation and farmers welfare, ये मेन डिपार्टमेंट है, तो इसका काम है नई पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बनाना, उनको इंप्लीमेंट करवाना और उसका मैक्सिमम बेनिफिट फार्मर तक पहुंचाना। Then दूसरा डिपार्टमेंट है department of agriculture research and education यानी DARE, इसका काम है Agriculture रिसर्च और एजुकेशन को देश में प्रमोट करना ताकि नई वैरायटी रिलीज हो सके, नई टेक्निक्स बनाई जा सके। जितने भी Agriculture कॉलेजेस और रिसर्च सेंटर्स होते हैं उनका बजट DARE देता है। Then agri budget 2020, जो हमारा इस बार का agri budget था, बजट में से जो Agriculture में Allocation हुआ था उसमें क्या क्या Focus एरियाज थे। तो सबसे पहला डबलिंग ऑफ farmers इनकम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 2015 में गवर्नमेंट ने ये शुरू किया था ये प्लान। गवर्नमेंट ने कहा था कि 2022 तक हम फार्मर्स की इनकम को डबल कर देंगे और इसके लिए बहुत सारे एफर्ट कर रही है गवर्नमेंट। कैसे? MSP बढ़ा रही है, डायरेक्ट इनकम सपोर्ट दे रही है फार्मर्स के अकाउंट में, बहुत सारे लोन प्रोवाइड किए जा रहे हैं, मिनिमम इंटरेस्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा लोन दिए जा रहे हैं, बहुत सारी स्कीम्स निकाली जा रही हैं ताकि फार्मर मैक्सिमम बेनिफिट पा सके। इसके अलावा क्या है, इंक्रीजिंग कनेक्टिविटी टू रूरल इंडिया। तो रूरल इंडिया में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए PMGSY, और कनेक्टिविटी से यहाँ पर मतलब है रोड कनेक्टिविटी का, तो इसके लिए स्कीम है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, इसमें से अक्सर NABARD में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और AFO में भी पूछे जाने के चांसेस बहुत हैं। अगर वहां पे स्कीम वाला कुछ पूछा जाएगा तो PMGSY में से तो क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे।
तीसरा फोकस है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, इसमें से भी क्वेश्चंस बहुत आते हैं आपके एग्जाम में, PMFBY प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। प्रधानमंत्री फसल बीमा में ज्यादा से ज्यादा farmers की क्रॉप का इंश्योरेंस किया जाता है। Then KUSUM scheme, ये स्कीम रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड है और KUSUM स्कीम क्या है ये हम आगे की स्लाइड्स में देखेंगे। अभी हम देख रहे हैं यहाँ पर कि Focus एरियाज कौन से हैं। तो एनर्जी सोवरेंटी से रिलेटेड है KUSUM. Then input sovereignty यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग, PKVY scheme है हमारी, यह है परंपरागत कृषि विकास योजना। परंपरागत से मतलब आप समझ गए कि कन्वेंशनल, और कन्वेंशनल यानी ऑर्गेनिक। जो हमारे कन्वेंशनल Agriculture मेथड्स थे, फार्मिंग के मेथड्स थे, वो ऑर्गेनिक थे और धीरे धीरे हमने इतनी डिमांड को देखते हुए नए मेथड्स अपना लिए जिसमें केमिकल्स का बहुत ज़्यादा यूज होने लगा। तो दोबारा से फार्मिंग को ऑर्गेनिक बनाने के लिए, ताकि केमिकल्स का हार्मफुल इफेक्ट कम से कम हो कंज्यूमर के ऊपर और फार्मर के ऊपर, ये PKVY लॉन्च की गई है। देन कल्टीवेशन ऑफ पल्सेस, तो इंडिया बहुत सारी पल्सेस हर साल इंपोर्ट करता है रशिया से, तो पल्सेस का कल्टीवेशन बढ़ाने के लिए भी गवर्नमेंट का फोकस है इस साल। Then providing direct income support to farmers, आप जानते हैं PM KISAN के बारे में। PM KISAN में क्या होता है कि हर साल साल में तीन बार दो दो हजार रुपए की तीन किस्तें फार्मर के अकाउंट में डायरेक्टली डाल दी जाती हैं और इसे डायरेक्ट इनकम सपोर्ट स्कीम कहा जाता है, ताकि फार्मर अपना काम चला सके फार्मिंग का। तो इसमें होता यह है कि साल में तीन सीजन होते हैं, खरीफ, रबी और जायद। तो हर सीजन के शुरू होने से पहले उसकी शुरुआत के टाइम पर ही ये दो हजार रुपए की हेल्प किसान के अकाउंट में डाल दी जाती है ताकि वो अपने इनपुट्स खरीद सके। अगर उसे कोई बीज लेना है या कुछ दवाई वगैरह लेनी है तो उसे खरीदने में उसे हेल्प हो सके, इसलिए। Then expansion of micro irrigation, तो माइक्रो इरिगेशन बढ़ाने के लिए कृषि सिंचाई योजना PMKSY, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है गवर्नमेंट की, यानी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। तो जितनी भी स्कीम्स हमने इस स्लाइड में देखी है सारी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में तो 90% क्वेश्चंस इन्हीं में से पूछे जाने के चांसेस हैं। माइक्रो इरिगेशन क्या होता है हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हम आगे भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे उसको। देन कुछ और इंपॉर्टेंट स्टेप्स या फिर कुछ और इंपॉर्टेंट Focus एरियाज थे जो गवर्नमेंट के, वो था geo tagging of agri warehouses. तो जो एग्री वेयर हाउसेज होते हैं, कोल्ड स्टोरेज होते हैं, उनकी इंडिया में बहुत कमी है और बहुत सारा प्रोड्यूस ऐसे पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस में खराब हो जाता है। तो इसके लिए तो इसके लिए एग्री वेयर हाउसेज की जियो टैगिंग करने का प्लान किया है। उसके अलावा सेम चीज ऐसे जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेज हैं किसान के, तोड़ने के बाद जो खराब हो जाती है पेरिशेबल कमोडिटी, उसको बचाने के लिए या लॉस को कम से कम करने के लिए दो नई स्कीम शुरू की गवर्नमेंट ने, किसान रेल और कृषि उड़ान। तो रेल से मतलब है ट्रेन से और उड़ान से मतलब है फ्लाइट से। तो स्पेशल ट्रेन और फ्लाइट चलाएगी गवर्नमेंट, जिससे कि जो फार्मर का प्रोड्यूस है वो खराब होने से पहले फाइनल डेस्टिनेशन पर पहुंच सके। और पेरिशेबल कमोडिटी सबसे ज्यादा क्या होती है? मिल्क, मीट, फिशेस और कुछ वेजिटेबल्स जो बहुत जल्दी खराब होते हैं।
Then expansion of integrated farming system in rainfed areas. तो रेनफेड एरियाज वो एरियाज होते हैं जो टोटली डिपेंडेंट होते हैं रेन के ऊपर अपनी फार्मिंग के लिए। तो ऐसे एरियाज में इंटीग्रेटेड फार्मिंग का बढ़ावा देना, इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम्स को बढ़ावा देना। इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम्स क्या होते हैं? वो सिस्टम जिसमें सारे इनपुट्स का ऐसा ऑप्टिमम यूज किया जाए ताकि मिनिमम इनपुट के साथ में मैक्सिमम बेनिफिट पाया जा सके और मैक्सिमम आउटपुट पाया जा सके। तो इंटीग्रेटेड फार्मिंग को भी हम कभी किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, फिलहाल आप यहाँ पे ऐसे ही इसको समझ लीजिए। देन कुछ और इंपॉर्टेंट बातें, जो ऑर्गेनिक फार्मिंग की हमने बात की थी कि ऑर्गेनिक फार्मिंग को गवर्नमेंट बढ़ावा देना चाह रही है पीकेवीवाई से, परंपरागत कृषि विकास योजना से, तो उस वो ऑर्गेनिक प्रोड्यूस बिकेगा कैसे फार्मर्स का, एक इंपॉर्टेंट चिंता का विषय रहता है। इसके लिए जैविक खेती पोर्टल शुरू किया है, एक ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया जहां पर किसान अपना सामान बेच सकते हैं। उस पोर्टल का नाम है जैविक खेती। देन हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस के लिए, हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस क्या होते हैं आपके? फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फ्लावर्स। तो इनके लिए वन प्रोडक्ट वन डिस्ट्रिक्ट ये अप्रोच लॉन्च की है, जो क्लस्टर बेस्ड अप्रोच है, ताकि ज्यादा से ज्यादा मार्केटिंग और एक्सपोर्ट हो सके हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस का। तो क्लस्टर बेस्ड अप्रोचेस क्या होती हैं, जहां पर एक पूरा क्लस्टर बना दिया जाता है। आप मान लीजिए दो चार गांव को मिला के क्लस्टर बन गया, आपने उसमें पचास या सौ किसान मिला लिए और वो सब के सब अपना प्रोड्यूस एक जगह पे लेके आएंगे, वहीं से उनका प्रोड्यूस जो है ले जाया जाएगा, ताकि उनकी जो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट है वो मिनिमाइज की जा सके, उनको उनको एक जगह पे अपना सामान बेचने की सुविधा दी जा सके, और जो खरीदने वाला है, सामने से जो खरीदने वाला इंडस्ट्रियलिस्ट है जिसको वो चीज़ें खरीदनी है, उसको भी ईजी उसकी सप्लाई मिल सके। देन इसके अलावा agriculture credit target of 15 lakh crore. तो Agriculture Credit यानी लोन देने का टारगेट है कि 15 लाख करोड़ तक के लोन दे देगी गवर्नमेंट 2020-21 इस साल में। देन जो जितने भी PM KISAN बेनिफिशियरीज हैं उन्हें केसीसी देना। PM KISAN बेनिफिशियरीज मतलब जो PM KISAN के अंतर्गत आते हैं स्कीम में, जो मैंने आपको बताया था सिक्स थाउजेंड रुपीज पर ईयर मिलते हैं, और केसीसी स्कीम है किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम। तो जितने PM KISAN के एनरोल्ड बेनिफिशियरीज हैं, जो फार्मर्स हैं, उनको केसीसी स्कीम में लाना। तो केसीसी स्कीम में क्या होता है, किसान क्रेडिट कार्ड में किसान अपने फार्मिंग के लिए शॉर्ट टर्म लोन ले सकता है, जो कि बहुत कम इंटरेस्ट पे, मीन्स इफेक्टिव इंटरेस्ट जिसका सिर्फ फोर परसेंट होता है, उस पर उसको प्रोवाइड किया जाता है। देन एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड कुछ बातें हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Elimination of FMD, brucellosis and PPR. तो एफएमडी और ब्रुसिलोसिस ये कैटल की बीमारियां हैं और पीपीआर शीप और गोट की बीमारियां हैं, तो इनको पूरी तरह से इंडिया से खत्म करना है 2025 तक, ये टारगेट है। देन इसके अलावा आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, तो एआई आप समझ रहे होंगे, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, ताकि जो हमारी ब्रीड्स हैं इंडिया में काउ, बफेलो और हमारी जो कैटल की ब्रीड है, एनिमल्स की, मैमल्स की ब्रीड है, उनको सुधारा जा सके ताकि उनसे मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी ली जा सके। तो इसके लिए क्या होता है कि अच्छी ब्रीड के बुल या फिर जो भैंसे होते हैं वो अवेलेबल नहीं हो पाते, हर जगह उनको नहीं ले जाया जा सकता, इसके लिए आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का सहारा लिया जाता है, जिसमें उनका सीमन को स्टोर कर लिया जाता है और उस सीमन को फिर आर्टिफिशियली जो आपका फीमेल कैटल है या फीमेल बफेलो है, जो फीमेल एनिमल है, उसकी वजाइना में रख दिया जाता है, जिससे कि उनका जो बेबी होगा वो एक बहुत अच्छी ब्रीड का होगा, ज़्यादा हाईली प्रोड्यूस करने वाला होगा, हाई प्रोडक्टिविटी वाला होगा और अच्छी ब्रीड का होगा। तो ये अभी तक इंडिया में सिर्फ थर्टी परसेंट है, तो थर्टी परसेंट से इसको बढ़ा के सेवेंटी परसेंट करना ऐसा टारगेट है। तो इससे क्या होगा, मिल्क की प्रोडक्टिविटी या जो एनिमल प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी इंडिया में। Then doubling of milk processing capacity. अभी इंडिया क्या है, वर्ल्ड में लीडर तो है मिल्क के केस में, हमने एक वीडियो भी बनाया था इसके ऊपर वर्ल्ड मिल्क डे वाला, जिसमें हमने मिल्क से रिलेटेड सब कुछ डिस्कस करा है कि मिल्क में क्या क्या होता है। मीन्स उस वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो आपके एग्जाम में कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं बचेगा जिसको आप आंसर ना कर पाए मिल्क से रिलेटेड, और मिल्क से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं एग्जाम में। देन अभी क्या है, इंडिया में मिल्क प्रोसेसिंग कैपेसिटी 53.5 मिलियन टन है और इसको बढ़ा के 108 मिलियन टन करना है 2025 तक, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क की प्रोसेसिंग हो सके और प्रोसेस्ड मिल्क फिर एक्सपोर्ट भी हो सकता है और आसानी से ट्रांस-, ट्रांसपोर्ट भी हो सकता है डिफरेंट प्रोडक्ट्स के फॉर्म में। देन फिशरीज की बात आ गई, increasing fish production by 200 lakh tons, तो 2022-23 तक फिश प्रोडक्शन जो है 200 लाख टन्स तक पहुंचाना है। देन ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसमें इंपॉर्टेंट स्कीम्स के बारे में आपको जरूर पता रहना चाहिए कि कितना Allocation कर रही है गवर्नमेंट किस पर्टिकुलर स्कीम में। तो जो भी आपके Exams हैं जिनमें Agriculture पूछी जाती है, रूरल डेवलपमेंट पूछा जाता है, जीए पूछी जाती है यानी जनरल अवेयरनेस, या फिर ESI पूछी जाती है, उन सारे Exams में ये बहुत काम आएगा आपको कि Important Schemes में गवर्नमेंट का Allocation कितना है। तो हम यहाँ पर लास्ट वाले कॉलम पर फोकस करके चलेंगे। सबसे पहले मनरेगा, तो मनरेगा बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme. तो इसमें जो 2021 का बजट है वो 61,500 करोड़ रुपीस है और लास्ट ईयर ये 60,000 था पहले, फिर उसको बाद में रिवाइज एस्टिमेट्स में बढ़ा के 71 कर दिया गया था, इस बार इसको 61,500 करोड़ रुपए रखा गया है। Then green revolution, green revolution के अंदर दो तीन स्कीम्स आती हैं, उनको हम अपने आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। green revolution के लिए 13,320 करोड़ का बजट रखा गया है, White revolution के लिए 1805 करोड़ का और Blue revolution के लिए 570 करोड़ का। इसके अलावा पीएम कृषि सिंचाई योजना मैंने आपको बताया था, इसके लिए 11,000 करोड़ का बजट रखा गया है। और PMGSY, ये अक्सर पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, नाबार्ड फेज वन में आ जाता है कि PMGSY के लिए कितना Allocation है या बजट में उसके लिए कितना पैसा रखा गया है, तो 19,500 करोड़ रुपीस इस बार PMGSY के लिए रखा है। देन जल जीवन मिशन, इसके लिए 27,500 करोड़ रुपीस। और जो farmers को इंटरेस्ट सब्सिडी देती है गवर्नमेंट, इंटरेस्ट सब्सिडी farmers को कैसे देती है ये भी हम आने वाली स्लाइड्स में और आने वाली वीडियोस में देखेंगे कि ये क्या है इंटरेस्ट सब्सिडी और short term credit to loans. तो बैंक जो लोन प्रोवाइड करता है फार्मर को, वो लोन बहुत कम इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है, अपने रेगुलर इंटरेस्ट से भी बहुत कम इंटरेस्ट पे प्रोवाइड करता है, और जो बीच का गैप होता है इंटरेस्ट का वो गवर्नमेंट बैंक को पे करती है।
तो ये जो सब्सिडी है इंटरेस्ट की, इसके ऊपर जो पैसा गवर्नमेंट खर्च करती है वो है इक्कीस हजार एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, twenty one thousand one seventy five crore rupees. Then market intervention price support scheme. तो मार्केट इंटरवेंशन प्राइस सपोर्ट क्या होता है? जैसे एक स्कीम थी भावांतर भुगतान योजना जो एमपी ने लॉन्च की थी लास्ट टू लास्ट ईयर। तो उसमें क्या था, अगर कोई फार्मर को अपना प्रोड्यूस डिस्ट्रेस सेल पे बेचना पड़ रहा है कि एमएसपी से कम रेट पे बेचना पड़ रहा है, तो उसको जितने रेट में जो फर्क आएगा उतना फर्क उसको गवर्नमेंट पे करेगी। देन कुछ और स्कीम्स है, इंपॉर्टेंट स्कीम्स, इनमें इस स्लाइड में आपको बताता हूँ सबसे ज्यादा जरूरी है वो है PM KISAN. तो ट्वेल्थ वाली आप जो देखेंगे यह है PM KISAN, seventy five thousand crore rupees. PM KISAN का कितना बजट है पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। देन इसके अलावा ये एनिमल हस्बेंड्री का ये क्वेश्चन भी आ सकता है क्योंकि एनिमल हस्बेंड्री से भी बहुत क्वेश्चन होते हैं। National animal disease control programme for FMD and brucellosis, तो इसके लिए थर्टीन हंड्रेड करोड़ रुपीस रखे हैं गवर्नमेंट ने। देन KUSUM, मैंने KUSUM की बात की थी जो रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड स्कीम है, तो इसके लिए सेवन हंड्रेड करोड़ का बजट रखा है गवर्नमेंट ने और स्कीम इसी बार लॉन्च हुई है। तो किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, तो ऊर्जा मीन्स एनर्जी, सुरक्षा मतलब कंजर्वेशन, एवं मीन्स एंड और उत्थान मीन्स अपलिफ्टमेंट, महाअभियान means mission. So renewable energy को बढ़ावा देने के लिए सेवन हंड्रेड करोड़ रुपीस की KUSUM स्कीम गवर्नमेंट ने रखी हुई है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि which of the following scheme is related to renewable energy और अपलिफ्टमेंट ऑफ एनर्जी। तो इस तरह के जो क्वेश्चन होंगे उसका आंसर हो सकता है KUSUM. देन तो जितनी भी government schemes है agriculture रिलेटेड उसमें से ये तीन schemes PM KISAN, PMFBY और interest subsidy for short term credit to farmers, ये तीनों ही अठहत्तर परसेंट हैं। मीन्स जितने भी Agriculture का बजट है उसका अठहत्तर परसेंट पैसा ये तीन स्कीम्स में जाता है, जिसमें तिरेपन परसेंट है PM KISAN, then interest subsidy पंद्रह परसेंट और PMFBY है ग्यारह परसेंट। तो ये मेजर स्कीम्स है गवर्नमेंट की, आपको ये याद रखना होगा। तो दोनों मिनिस्ट्री जो मैंने आपको बताई थी, दो मेजर डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट के, एक department of agriculture cooperation farmers welfare और DARE, department of agriculture research and education. तो इन दोनों में कितना कितना बजट एलोकेट हुआ, कैसे कैसे बटा है, वो देख लेते हैं हम इस बार। तो इस बार का जो बजट है इसमें one lakh forty two thousand seven hundred sixty two crore rupees total बचे थे वन पॉइंट सिक्स में से, बाकी इरिगेशन के लिए चला गया। तो इस बजट में से one lakh thirty four thousand four hundred crore rupees गए थे department of agriculture cooperation farmers welfare के लिए, और बाकी सिर्फ eight thousand three hundred sixty three crore rupees गए DARE के लिए, डिपार्टमेंट ऑफ Agriculture रिसर्च और एजुकेशन के लिए। इसका जो मेजर पार्ट है वो डीएसी को जाता है, डीएसी मतलब department of agriculture cooperation and farmers welfare. तो इस बार का जो बजट है 2020 का, उसमें गवर्नमेंट ने Agriculture के सेक्टर में थर्टी परसेंट इंक्रीज कर दिया है। जो बजट Allocation है वो थर्टी परसेंट बढ़ा दिया पिछले साल की अपेक्षा। पिछले साल ये बजट था one lakh nine thousand seven hundred fifty crore rupees और इस साल इसे बढ़ा के one lakh forty two thousand seven hundred sixty two crore rupees कर दिया गया, जो कि थर्टी परसेंट हायर है। और इसमें से जो Agriculture कॉपरेशन वाला डीएसी वाला साइड था वो थर्टी टू परसेंट बढ़ा और Agriculture रिसर्च वाला साइड जो था वो सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट बढ़ा।
देन जो DARE वाली साइड है, यहाँ पर एक बार देख लेते हैं DARE का मेजर पैसा जाता कहाँ है, department of agriculture research और एजुकेशन का पैसा वो कहाँ जाता है। तो सबसे ज़्यादा इसका पैसा जाता है आईसीएआर को, Indian council of agriculture research को, जो इंडिया में जितनी भी Agriculture की रिसर्च है, गवर्नमेंट रिसर्च, उसको मेजरली कंडक्ट करती है ऑल इंडिया। तो आईसीआर हेडक्वार्टर को इसका मेजर पार्ट जाता है। देन उसके बाद क्रॉप साइंसेज के लिए जाता है 965 करोड़ रुपीस, Agriculture एजुकेशन के लिए जाता है 740 करोड़ रुपीस। Agriculture एजुकेशन से मतलब है यहाँ स्टेट Agriculture यूनिवर्सिटीज़ को या फिर सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटीज़ को जो ग्रांट देती है आईसीआर, उसके लिए जाता है। क्रॉप साइंसेज और एनिमल साइंसेज से मतलब है जो इनके ऊपर रिसर्च करती है अलग से आईसीआर अपने आप, उसके लिए जाते हैं 965 और 486,000 करोड़ रुपीस। और डिपार्टमेंट का टोटल हमने पहले देखा ही था, यह है 8,363 crore rupees. Then agriculture sector का ग्रोथ रेट क्या है ये डिस्कस करते हैं एक बार। वो 10% पहुंच गया था 2003-4 और 10-11 में। तो इस बार इस ईयर में उम्मीद की जा रही है कि 2.8% की ग्रोथ रेट से बढ़ेगा और लास्ट ईयर ये 2.9% के रेट से बढ़ रहा था। 18-19 में इसका Agriculture sector का ग्रोथ रेट 2.9% था और इस बार उम्मीद की जा रही है कि 2.8% से बढ़ेगा। एक और इंपॉर्टेंट बात, जो कंट्रीब्यूशन है Agriculture sector का इंडियन इकोनॉमी में, वो 1951 के टाइम पे 51% हुआ करता था। मतलब जो मेजर पैसा आता था, 50% जो पैसा आता था इंडियन इकोनॉमी का, वो सिर्फ Agriculture से आता था। और 2011 में ये कम होके 19% हो गया और 2019-20 में तो ये कम होके और भी 16.5% हो गया। तो Agriculture sector का जो कंट्रीब्यूशन है जीडीपी ऑफ इंडिया में वो 16.5% है। और ये कम क्यों हुआ? क्योंकि बाकी जो सेक्टर्स है जैसे सर्विस सेक्टर और हमारे जो बिजनेस इंडस्ट्रीज वगैरह हैं उनमें इतना ज़्यादा ग्रोथ हो गई कि Agriculture का कंट्रीब्यूशन कम रह गया। इंडिया ने इतना डेवलप कर लिया और वो जो मेजर पैसा आया वो दूसरे सेक्टर्स की वजह से आया, तो Agriculture का कंट्रीब्यूशन कम हो गया। शेयर ऑफ वर्कर्स, तो पहले क्या होता था, बहुत ज़्यादा वर्कर्स जो हैं इंडिया के, जो बहुत सारे वर्कर्स होते थे वो Agriculture पर डिपेंडेंट होते थे। तो 1951 में 70% वर्कर्स Agriculture पर डिपेंडेंट होते थे, जो 55% हो गए घट के 2011 में। Then income support scheme to farmers, PM KISAN, इसके बारे में आपने देखा ही है कि सबसे ज़्यादा बजट गवर्नमेंट का 50% से ज़्यादा बजट तो सिर्फ अकेले इस स्कीम में चला जाता है। फरवरी 2019 में जब लॉन्च हुई थी तो सिर्फ उन्हीं farmers के लिए थी जिनका, जिनकी ज़मीन जो है टोटल वो 2 हेक्टेयर से कम है या 2 हेक्टेयर है। देन मई में क्या करा गवर्नमेंट ने कि ये सारे farmers के लिए इसको, सारे farmers को इसके लिए एलिजिबल कर दिया। और इसको एलिजिबल करने की वजह से पहले जो इसके बेनिफिशरीज थे वो 12.5 करोड़ हो रहे थे और बाद में 2 करोड़ फार्मर और बढ़ गए और 14.5 करोड़ farmers इसके बेनिफिशरीज बन गए। तो इसका जो एस्टिमेटेड खर्चा था वो पहले 75,000 करोड़ रुपीस था, लेकिन वो बढ़ के बाद में 87,218 करोड़ रुपीस हो, हो गया ये एक्सटेंशन के बाद, ऐसा स्कीम में मॉडिफिकेशन के बाद। लेकिन उसके बाद भी गवर्नमेंट जो खर्च कर पाई इसमें से वो सिर्फ 54,370 करोड़ रुपीस ही खर्च कर पाई। तो 87 में से 54 ही खर्च कर पाई। क्यों? इसको हम देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इसके इंप्लीमेंटेशन में। तो बहुत सारे farmers हैं जिनके पास अपनी ज़मीन के रिकॉर्ड्स नहीं है, उन्होंने अपने ज़मीन के रिकॉर्ड्स नहीं बनवा रखे, तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं हो पाते, तो इस वजह से वो farmers भी इस कैटेगरी में नहीं आ पाते।
जो PM KISAN का काम है वो Agriculture डिपार्टमेंट के गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को दिया जाता है, जिनका काम होता है कि सारे बेनिफिशरीज को आइडेंटिफाई करना कि वो एलिजिबल हैं भी या नहीं भी PM KISAN के लिए, और फिर उनके डेटा को अपलोड करना PM KISAN पोर्टल पर। तो ये आइडेंटिफिकेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, इस वजह से भी बहुत सारे फार्मर इसके अंदर अभी तक नहीं आ पाए हैं। देन कई बार क्या होता है, डिटेल्स मैच नहीं कर पाती, PM KISAN के डेटाबेस में डिटेल अलग होती है और आधार कार्ड में उनकी डिटेल अलग होती है, इस वजह से बैंक्स उसमें पैसे नहीं डाल पाते, तो कंफ्यूजन हो जाता है। इस वजह से भी बहुत सारे फार्मर्स अभी तक इसके अंदर नहीं आ पाए हैं। देन पुअर इंटरनेट कनेक्टिविटी, तो जहां से ये अपलोड होनी होती है सारी इन्फॉर्मेशन, तो उन एरियाज में इंटरनेट की कनेक्टिविटी बहुत कम होती है रूरल एरियाज में, तो इस वजह से भी जल्दी उनका डेटा अपलोड नहीं हो पाता। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, जो बहुत सारे लैंडलेस लेबर्स हैं इंडिया में, मीन्स जिनकी अपनी ज़मीन नहीं है, दूसरों की ज़मीन पर वो लीज पे लेकर काम करते हैं, वो इस स्कीम के अंडर नहीं आ पाते। तो जितने भी Agriculture वर्कर्स हैं इंडिया में, उसके 55% लैंडलेस लेबर्स हैं और वो इसका पार्ट नहीं बन पा रहे हैं, इस वजह से सबको इसका फ़ायदा नहीं मिल रहा। जो लैंडलेस Agriculture वर्कर्स हैं, जिनकी मैंने आपसे बात करी, जिनके पास अपनी ज़मीन नहीं होती है और दूसरे की फील्ड पर काम करते हैं, तो पहले 28% थे सिर्फ टोटल Agriculture वर्कर्स के, सिर्फ 28% थे 1951 में, और अब वो बढ़कर 55% हो गए हैं। तो अब 2011 का जो लेटेस्ट डेटा हमारे पास है उसके हिसाब से जितने भी Agriculture वर्कर्स हैं इंडिया में, उसमें से 55% लैंडलेस लेबर्स हैं। देन Agriculture Credit क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपने केसीसी स्कीम के बारे में सुना होगा और ये क्वेश्चन तो बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो अक्सर एग्जाम में आ जाता है ये इंटरेस्ट सब्सिडी से रिलेटेड क्वेश्चन। और मैंने आपको बताया ये इंपॉर्टेंट स्कीम भी है गवर्नमेंट की, ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट लोन देना चाह रही है फार्मर्स को लो इंटरेस्ट रेट पे, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको एक बार फिर से समझ लीजिए आप। तो गवर्नमेंट क्या करती है, इंटरेस्ट सब्सिडी देती है फार्मर को। जब कोई फार्मर केसीसी का लोन लेता है बैंक से, तो इनिशियली उस पर इंटरेस्ट रेट 9% होता है, उसके रेट से उसको लेता है, लेकिन गवर्नमेंट उसको ऊपर उसको 2% सब्सिडी देती है। सब्सिडी का मतलब बैंक तो 9% ही लेगा, लेकिन ये 2% पैसे, 2% का जो अमाउंट होगा वो गवर्नमेंट बैंक को देगी। तो ये 9 में से जब 2 माइनस कर लेते हैं हम 9% में से, तो ये 7% बचता है। देन इसके ऊपर एक पीआरआई स्कीम होती है। अ, अगर फार्मर एक साल के अंदर यानी टाइम पे अपना पूरा लोन चुका देता है, चुका देता है तो उसको एडिशनल इंटरेस्ट मिलता है लोन चुकाने के टाइम पे। तो अगर वो लोन चुका देता है तो माइनस थ्री परसेंट, तो 3% और उसको इंटरेस्ट पे सब्सिडी मिलती है, रिबेट मिलता है, जिसकी वजह से उसका जो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट है वो सिर्फ 4% रह जाता है। तो 3 लाख रुपए तक के शॉर्ट टर्म क्रॉप लोन पे जो एक साल के लिए होता है, प्राइस उसका इंटरेस्ट रेट पड़ता है सिर्फ 4% पड़ता है, और गवर्नमेंट इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना चाह रही है। देन शॉर्ट टर्म लोन और लॉन्ग टर्म लोन्स होते क्या हैं, ये भी एक बार देख लेते हैं फटाफट से।
Then crop insurance schemes, मैंने आपको बताया था Crop Insurance भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, गवर्नमेंट का फोकस है ये भी। तो इससे रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स यहाँ पे देखेंगे। ये सारी बातें हम वैसे करेंगे, स्कीम्स को बेसिक आपको उसका नहीं समझाएंगे, आपने पढ़ा ही होगा कहीं ना कहीं। हम आपको बताने की कोशिश करेंगे क्या इंपॉर्टेंट है जो आपको अभी तक हो सकता है ना पता हो। तो PMFBY के अंदर क्या है, जितने भी farmers हैं इंडिया के जो मेजर क्रॉप्स बोते हैं जैसे राइस और वीट, उनमें से सिर्फ 5% लोग ही इंश्योर्ड हैं। 5% farmers की क्रॉप ही PMFBY के अंडर इंश्योर्ड है। तो ये बहुत चिंता की बात है। गवर्नमेंट चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की क्रॉप जो है वो इंश्योर हो सके, ताकि अगर उनकी क्रॉप का लॉस होता है तो उनको हेल्प प्रोवाइड की जा सके। मेजर क्रॉप्स बोने वाले farmers हैं उनमें सिर्फ 5% ही PMFBY हैं। Then PMFBY क्या है, ये मैंडेटरी होती है लोनी farmers के लिए, आपको पता है, और नॉन मैंडेटरी होती है नॉन लोनी farmers के लिए, या फिर ऑप्शनल होती है नॉन लोनी farmers के लिए। तो 2018-19 का डेटा कहता है कि 73% जो farmers हैं PMFBY के अंदर वो लोनी farmers हैं, और 27% वो farmers हैं PMFBY में जिन्होंने अपनी मर्जी से अपनी क्रॉप को इंश्योर कराया है। Then minimum support price, इससे रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानेंगे जो आपको हो सकता है ना पता हो। मिनिमम सपोर्ट प्राइस अभी रिसेंटली खरीफ 2020 का गवर्नमेंट ने रिलीज कर दिया है, आपको उसके बारे में पता होगा। अगर नहीं पता है हमारे इस चैनल agribee को स्क्रॉल करिए और 3 या 4 वीडियोस पहले हमने एमएसपी के ऊपर एक फुल फ्लेज्ड वीडियो बनाया है खरीफ 2020 का, तो आप वो उस वीडियो को देखेंगे, आपकी बहुत हेल्प होगी, आप बहुत कुछ समझ पाएंगे कि एमएसपी क्या है और एमएसपी कैसे गवर्नमेंट कैलकुलेट करती है, ए वन कॉस्ट क्या होती है, ए टू कॉस्ट क्या होती है, जो स्वामीनाथन कमेटी ने रिकमेंड करी थी और जिसके ऊपर बहुत पंगा चल रहा था अभी 4-6 महीने पहले तक। गवर्नमेंट कह रही थी कि हमने 50% आपको ऊपर फार्मर को दे दिया है उसकी कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन के, लेकिन एक्चुअली कॉस्ट गवर्नमेंट ने दूसरे तरीके से कैलकुलेट करी थी, उस तरीके से नहीं कैलकुलेट करी थी जैसे स्वामीनाथन कमेटी ने रिकमेंड करी थी। तो उस वीडियो को देखने के लिए आप हमें agribee को सब्सक्राइब करिए, चैनल पे स्क्रॉल करिए, आपको एमएसपी का वीडियो मिल जाएगा। Then कुछ इंपॉर्टेंट बातें देखेंगे एमएसपी से रिलेटेड जो आपको पहले से नहीं पता होंगी। तो जितना भी एमएसपी में प्रोक्योरमेंट होता है ना, एमएसपी होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस में गवर्नमेंट क्या करती है कि फार्मर का जो प्रोड्यूस होता है उसको एक मिनिमम कॉस्ट पर फार्मर से खरीदती है। तो फार्मर का अगर प्रोड्यूस कहीं अच्छे रेट में नहीं बिक रहा है तो एक कम से कम एक मिनिमम रेट लॉन्च कर दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, जिस पे वो फार्मर अपना प्रोड्यूस गवर्नमेंट को बेच सकता है। तो जितना भी वीट गवर्नमेंट प्रोक्योर करती है एमएसपी के अंदर, उसका 81% सिर्फ इन तीन राज्यों से आता है, हरियाणा, मध्य प्रदेश और पंजाब। और ये तीन जो स्टेट है ये इंडिया का 45% वीट प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जितना प्रोक्योरमेंट होता है वीट का उसका 81% यही तीन राज्य देते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट डेटा है जो एमएसपी का आपको नहीं पता होगा, इसको याद रखिएगा। Then paddy, दूसरी मेजर क्रॉप है पैडी या राइस। तो पैडी में क्या है, ये छह स्टेट है, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, उड़ीसा, पंजाब एंड तेलंगाना। ये 38% प्रोड्यूस करते हैं इंडिया का राइस का। तो इंडिया का जितना राइस होता है उसका 38% ये छह स्टेट प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन इन्हीं छह स्टेट से 82% प्रोक्योरमेंट होता है। तो जितना भी राइस हर साल एमएसपी पे खरीदता है एफसीआई या गवर्नमेंट, उसका 82% इन छह राज्यों से आता है।
एक इंपॉर्टेंट बात और इंटरेस्टिंग बात है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो जितना भी प्रोक्योरमेंट गवर्नमेंट करती है हर साल उसका 35.5% पैडी होता है। ये 16-17 का डेटा है कि 35.5% पैडी होता है, देन वीट आता है 25%, then pulses and then oil seeds. तो इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि which of the following crop is procured in maximum amount by under MSP by government of India. तो उसका आंसर होगा आपका पैडी। या फिर आपसे सीरीज पूछी जा सकती है को अरेंज करिए इनका मैक्सिमम प्रोक्योरमेंट से लोअर प्रोक्योरमेंट की सीरीज में। तो सबसे आगे इंपॉर्टेंट बात है ध्यान रखने वाली कि पैडी फर्स्ट नंबर पे आता है और वीट सेकंड पे, बाकी पल्सेस है तीसरे पे और चौथे पे ऑयल सीड्स। तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आप NABARD फेज टू की तैयारी कर रहे हो और आपने कोई ऑनलाइन कोर्स नहीं लिया है तो आप ixambee का कोर्स चेक कर सकते हैं। ixambee की वेबसाइट विजिट करिए, कोर्स का डेमो देखिए और फ्री मॉक टेस्ट दीजिए। तो अगर कोई कंफ्यूजन होता है तो इस नंबर पर कॉल कर लीजिए। और मैं एक बार फिर से आपको याद दिला दूं कि अगर आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहां से हमारा agribee टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। उस ग्रुप में आपको डेली Agriculture updates मिलेंगी और जितने भी हम यहाँ पे वीडियोस देते हैं उनके pdfs मिल जाएंगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। Thank you very much for watching this video. See you soon in the next video.